विकास की अगर बात करें तो बैकुंठपुर के का का विकास है, मेन मुद्दा का रह जाए विकास को लेकर के?
देखिए, विकास की बात रही तो जिस प्रकार से कांग्रेसियों ने और यहाँ पर चरणदास महंत की पत्नी ने, धर्मपत्नी ने जिस प्रकार से हमारे ज़िले को अलग किया, तो कहीं ना कहीं विकास के मामले में हमारा कोरिया ज़िला एक छोटा सा ज़िला रह गया।
तो गांव वालों का यही कहना है कि मात्र भूपेश बघेल और ये कांग्रेस सरकार है वो ठगने का काम कर रही है। चुनाव जीतने के बाद ये सब यहाँ से भाग जाएंगे, इनका कुछ यहाँ रवैया नहीं दिखेगा, है।
chhattisgarh में जो है सीजीपीएससी घोटाला भी हो रही है, युवा मन के साथ बहुत बड़ा खिलवाड़ कर रही है कांग्रेस सरकार। तो का लगत है ये बार जो है भाजपा के सरकार बनी तो वाकई में जो है युवा मन संग जो है निष्कर्ता से जो है काम करी?
नहीं नहीं, बिल्कुल सही बात बोल रहे हैं आप।
निश्चित तौर पे कांग्रेस फड़फड़ा रही है, कहीं पर भी इनका कोई भी काम नहीं आ रहा। इनकी झूठी लबरी सरकार पहले भी यहाँ पर डूब चुकी है, निश्चित तौर पे भी ये लोग फिर से डूबने वाले हैं।
कांग्रेस जो है ये बार कहते कि हमन जो है महिला मन ला आठ हज़ार रुपये महीना और सालाना एक लाख रुपए देबो, तो का लगते वाकई मिली आठ आठ हज़ार रुपये महीना और एक लाख रुपये सालाना?
निश्चित तौर पे दीदी ने घोषणा की है कि अगर मैं जीतती हूँ, निश्चित तौर पे जीतेंगी दीदी हमारी, और जीतती हैं तो वो 25-25 लाख रुपए प्रत्येक गांव में विकास कार्य के लिए देंगी।
चुनाव के आगाज हो चुके हैं और तमाम जो chhattisgarh के पार्टी हैं वो कहीं ना कहीं चुनाव जिताने के कवायद करत हैं। आज हमन जो है कोरिया पहुंचे हैं, Bhilai Times के जो है टीम आज कोरिया पहुंच चुके हैं। लोगन से बात करबो, जाने के प्रयास करबो कि बार के माहौल का है और क्या कर माहौल चलत है और वाकई में जो है चुनाव के कर पक्ष में जाते हैं। हमारे साथ में कुछ युवा कार्यकर्ता हैं, बातचीत करके प्रयास करबो, जाने के प्रयास करबो कि ये बार एक सरकार बैठे वाला है। कोरबा लोकसभा सीट में जो है आ, सरोज पांडे जो है बार भाजपा उतारे है, बातचीत करने के प्रयास करबो, जाने के प्रयास करबो। भाई साहब, क्या नाम होगा आपके?
मेरा नाम हितेश प्रताप सिंह है। आपके सभी दर्शकों को आपको नमस्कार, जय श्री राम।
हितेश प्रताप जी, आप सबले पहले मोरे सवाल रही कि काकर माहौल चलत है, कैसे लगत है चुनाव में?
माहौल तो केवल मोदी जी का है, सरोज दीदी का है हमारे क्षेत्र में।
विकास की अगर बात करें तो बैकुंठपुर के का का विकास है, मेन मुद्दा का रह जाए विकास को लेकर के?
देखिए, विकास की बात रही तो जिस प्रकार से कांग्रेसियों ने और यहाँ पर चरणदास महंत की पत्नी ने, धर्मपत्नी ने जिस प्रकार से हमारे ज़िले को अलग किया, तो कहीं ना कहीं विकास के मामले में हमारा कोरिया ज़िला एक छोटा सा ज़िला रह गया और उसको तोड़ने का काम इन्होंने किया। विकास किया है अगर इन लोगों ने तो कांग्रेसियों का विकास किया है। जिस प्रकार से कांग्रेस के जो सांसद प्रतिनिधि हैं वो अपने खेत में सीसी रोड बनवाते हैं, कांग्रेस के लोग अपने ही घर में, अपने ही खेतों में हैंडपम्प खनन करवा रहे हैं। और विकास की रही बात तो कोरिया में कोई भी विकास का कार्य कांग्रेस के सांसद के द्वारा नहीं किया गया। बहुत ही निष्क्रिय सांसद रही हैं, इसमें कोई संशय नहीं है।
कांग्रेस है जो है बोलत है कि ये बार जो है महिला मन ला जो है हमन आठ हजार रुपये महीना देबो, सालाना एक लाख रुपए देहे के बात करत है। बीजेपी भी जो है विधानसभा चुनाव में दी से महिला मन ला एक हजार रुपये प्रति माह जो है महतारी वंदन योजना के तहत जो है दिया थे। तो का लगत है वाकई में जो है कांग्रेस सरकार जब सत्ता में आई तो महिला मन ला जो है आठ हजार रुपये महीना और सालाना एक लाख रुपये दे पाही?
मैं एक चीज़ कहना चाहूँगा, इससे पहले भी इन्होंने बोला था chhattisgarh में 500 महतारियों को मिलेगा, नहीं मिला। इसके साथ युवाओं को इन्होंने कहा था 2500 रुपये बेरोजगारी भत्ता देंगे, वो इन्होंने नहीं दिया। साथ ही साथ इन्होंने जहां भी इनकी कांग्रेस की गवर्नमेंट है, जहां भी इनकी सरकार है, उस सरकार में भी रहते हुए इन लोगों ने कहीं पर भी एक रुपये किसी माताओं बहनों के लिए नहीं दिया है। तो ये 8400 रुपये कहाँ से देंगे, मुझे ये बताने का प्रयास करें ये लोग।
तो का लगत है कि किस टाइप के माहौल है और वाकई में है कि सरोज पांडे जी जो है कोरबा लोकसभा सीट से एक बार लोकसभा प्रत्याशी जो जिला उतारे है भाजपा हो वाकई में जीत जाही?
मैं तो बस यही कहूँगा, घर भी बने गरीब का, घर भी बने गरीब का, कुटिया की रक्षा हो, तिलक कमंडल चंदन और चुटिया की रक्षा हो, खेत में सोते हुए किसान की रक्षा हो, और बटन ऐसा दबाओ कि बिटिया की रक्षा हो। तो बिटिया की रक्षा और ये जो बातें मैंने कही है केवल और केवल भारतीय जनता पार्टी ही कर सकती है। कांग्रेस के लोग तिलमिलाए हुए हैं। निश्चित तौर पे कांग्रेस फड़फड़ा रही है, कहीं पर भी इनका कोई भी काम नहीं आ रहा। इनकी झूठी लबरी सरकार पहले भी यहाँ पर डूब चुकी है। निश्चित तौर पे भी ये लोग फिर से डूबने वाले हैं और ये इनका समाप्ति की ओर है। ये इनका रामराज का सपना जो मोदी जी ने देखा था, हमने देखा था, वो साकार हो चुका है। और निश्चित तौर पे अपने chhattisgarh राज्य में भी राम राज्य की सरकार बन चुकी है, प्रदेश में भी राम राज्य स्थापना, स्थापना हो चुका है, तो देश में भी राम राज्य की स्थापना पुनः फिर से नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में होगा।
कांग्रेस के सरकार में जो है सीजीपीएससी घोटाला हुई, गौगोठान के घोटाला हुई और तमाम चीज़ के घोटाला हुई, मतलब कहा जाए तो कांग्रेस सरकार में घोटाला ही घोटाला हुई। तो क्या सोचते हो ये सब घोटाला को लेकर के?
कांग्रेस के राज्य में तो केवल घोटालेबाजी की सरकार ही रही है कांग्रेस की, और निश्चित तौर पे कांग्रेस के जो लोग हैं तो इन्होंने केवल अपने झोली भरने का काम किया है। आप देखिए, नरेंद्र मोदी जी का कोई परिवार नहीं है, सवा सौ देश जो करोड़ देशवासी हैं वही उनका परिवार है और अपने लिए नहीं, वो देश के लिए जीते हैं। लेकिन कांग्रेस के लोग, राहुल गांधी, इनका परिवार गरीबी हटाओ का नारा देती है, लेकिन कहीं पर साकार नहीं होता। केवल और केवल ये अपने अपने बीवी बच्चों और अपने बच्चों के साथ साथ अपने परिवार का विकास किया है। इसके साथ इन्होंने कोई देश का विकास नहीं किया। गरीबी हटाओ का नारा देती थी कांग्रेस, लेकिन गरीबी तो हटी, लेकिन इनके परिवार की हटी, इन देश का नहीं हटा। देश का किसान आज भी तड़प रहा है और परेशान था, लेकिन नरेंद्र मोदी जी के आने के बाद छः हज़ार रुपये हर साल का नरेंद्र मोदी जी ने गरीब किसानों को डायरेक्ट दिया है, माताओं बहनों को एक हज़ार रुपये प्रति माह दिया है। और देखिए आप, गरीबों का आवास का चिंता करते हुए आवास दिया है, पाँच लाख रुपए की इलाज का योजना लाया नरेंद्र मोदी जी ने। तो इतनी सारी योजना गरीबों को डायरेक्ट टच कर रही है। देखिए, नल जल योजना के तहत पानी घर घर पहुंचाने का काम हो, चाहे किसी प्रकार गरीबों को जो फ्री राशन देने का chhattisgarh में कार्य हो, ये सब कार्य हमारे नरेंद्र मोदी जी ने किया है, विष्णुदेव साय की सरकार ने किया है। निश्चित तौर पर फिर से भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनेगी, चार सौ का नारा पुनः फिर से पूरा होने वाला है।
तो कांग्रेस के जो प्रत्याशी है ज्योत्सना महंत जी के, ओकर बारे में आप मन का सोचते हो कि कैसे प्रत्याशी है, काम अच्छा करी से कि नहीं करी से पिछले पिछले बार जो है?
मैं फिर से बताना चाहूँगा, ज्योत्सना महंत जितना निष्क्रिय सांसद आज तक पूरे chhattisgarh क्या पूरे देश में नहीं होगा। एक बार भी यहाँ आती नहीं, जाती नहीं, मिलती नहीं, कोई लोगों से सरोकार नहीं। तो इस प्रकार की ज्योत्सना महंत जी, और उनका बता रहा हूँ, कहीं पर भी आप देखिए डीएमएफ का घोटाला आज कलेक्टर अंदर है उनके राज्य में हैं। और जिस प्रकार से आप देखिएगा तो किसी प्रकार से हमारे क्षेत्र में विकास कार्य उन्होंने नहीं किया। विकास किया है तो अपने कांग्रेस के जो लोग हैं, कांग्रेस के जो प्रतिनिधि हैं, कांग्रेस के जो कार्यकर्ता हैं, उनका विकास उन्होंने किया है, घोटाले करके, गलत कार्य करके। यहाँ पर हमारे यहाँ कोई भी विकास का कार्य उनके निधि का नहीं दिखता।
chhattisgarh में जो है सीएम विष्णुदेव साय के जो है सरकार बन चुकी से और एक बाद जो है का chhattisgarh में साय साय जो है लोगन मन के समस्या दूर हुआ थे, का का सोचते हो एक बारे में?
निश्चित तौर पे विष्णुदेव साय जी बहुत ही सुलझे हुए व्यक्ति हैं और बहुत अच्छा हमारे chhattisgarh प्रदेश में विकास कार्य चल रहा है। सरोज दीदी के बारे में बताना चाहूँगा, पहले महापौर रही हैं, विधायक रही हैं, लोकसभा की भाई सांसद बोले जाए तो लोकसभा में भी उन्हें राज्यसभा सांसद, लोकसभा सांसद बना करके भेजा गया। निश्चित तौर पे बहुत अच्छा माहौल रहा है भारतीय जनता पार्टी का। भारतीय जनता पार्टी इस बार निश्चित तौर पे कमल खिलाएगी। सरोज दीदी एक अच्छी प्रत्याशी के रूप में है और जीतने के बाद दीदी निश्चित तौर पे मोदी कैबिनेट में मंत्री भी बनेंगी, क्योंकि मोदी जी की बहुत ही खास हैं।
chhattisgarh में जो है सीएम साय के सरकार बन गई है और युवा मन के कहीं ना कहीं मन में जो है लालसा है के बाद जो है chhattisgarh के विष्णुदेव साय जो है रोजगार के अवसर दी साय साय। और भी युवा है, बातचीत करबो, जाने के प्रयास करबो के बाद जो है चुनाव के मुद्दा का है, आखिरकार chhattisgarh में का, का, काकर जो है माहौल चलत है। और इस ये समय जो है हमन बैकुंठपुर मौजूद हन, भिलाई टाइम्स के टीम मौजूद है, बातचीत करबो। का नाम है भाई साहब मन के?
अभिषेक साहू नाम है।
अभिषेक भाई, आ, का काकर माहौल है, का लगत है, विकास के का नाम हो सकत है?
यहाँ सरोज पांडे जी का माहौल है और कांग्रेस सरकार जो है पिछले बार जब एक झूठा वादा करके आई कि पच्चीस सौ रुपये बेरोजगारी भत्ता मिलेगा, लेकिन वो नहीं मिला।
हम्म
एक आध हज़ार में एक जन को बाई चांस कोई फंस गया तो उसको अलग बात है, लेकिन
बेरोजगारी भत्ता के आप मन बात करो, chhattisgarh में जो है सीजीपीएससी घोटाला भी हो रही है, युवा मन के साथ बहुत बड़ा खिलवाड़ कर रही है कांग्रेस सरकार, तो का लगत है ये बार जो है भाजपा के सरकार बनी तो वाकई में जो है युवा मन संग जो है निष्कर्ता से जो है काम करी?
नहीं नहीं, बिल्कुल सही बात बोल रहे हैं आप। जैसे अभी लोग आठ हज़ार रुपया तैंतीस रुपया कुछ ऐसा वादा कर रहे हैं कि प्रत्येक महिलाओं को देंगे, लेकिन ये ठगने का काम कर रहे हैं और ये पूरा लबारी सरकार है, ठगने का काम करते हैं और उनके उनको कोई रास्ता नहीं है, ठग के सरकार में आ जाते हैं, इसके अलावा कुछ काम नहीं करते लोग।
अच्छा, बैकुंठपुर की अगर हम हमन बात करें तो विकास के मुद्दा का हो सकत है बैकुंठपुर के?
बैकुंठपुर तो सबसे पहले रोड चौड़ीकरण होना चाहिए हाँ। और जो जिला विभाजन हुआ इससे बहुत नुकसान हुआ कोरिया वासियों को, तो सबसे पहले संभाग बनाया जाए, इसका एम्स की स्थापना किया जाए, रोड चौड़ीकरण हो।
chhattisgarh के सीएम विष्णुदेव साय से का मांग करना चाहो युवा मन के लिए?
मैं ये मांग करना चाहूँगा कि यहाँ कुछ ऐसा युवाओं के लिए रोज़गार करने के लिए कुछ अवसर दिया जाए, क्योंकि यहाँ के युवा जो है पलायन कर रहा है।
तो देखा कि किस तरह आपने देखा कि किस तरीके से जो है युवा जो है मांग कर रहे हैं कि अब जो है chhattisgarh में युवाओं के लिए रोजगार के अवसर मिले और कहीं ना कहीं chhattisgarh वाकई में रोजगार के अवसर की आवश्यकता है। और भी युवा हैं, बातचीत करबो, जाने के प्रयास करबो। का नाम है भाई साहब?
राम रूप राजवाड़े।
रामरूप जी, का विकास हो सकत है युवा मन के लिए?
यहाँ देखिए क्या है कि अपने बैकुंठपुर क्षेत्र में क्या है युवाओं के लिए कुछ ना कुछ फैक्ट्री या फिर कॉलेज वगैरह क्या है पढ़ाई के स्तर से भी अपन को यहाँ देखना चाहिए। क्या है यहाँ पे गवर्नमेंट एक तो बीएड कॉलेज होना चाहिए और एक मेडिकल कॉलेज भी होना चाहिए। मेडिकल कॉलेज था लेकिन कांग्रेस सरकार ने यहाँ के ज़िला को तोड़ करके अपना जो कॉलेज था मेडिकल कॉलेज उसको मनेन्द्रगढ़ भेज दिया। तो अपना यहाँ होना चाहिए कुछ जो युवाओं के लिए।
सीजीपीएससी घोटाला को लेकर क्या कहना चाहूँ आप मन की कैसे मतलब युवा मन के साथ खिलवाड़ करेगी, छल करेगी कांग्रेस सरकार के द्वारा?
देखिए क्या है, कांग्रेस सरकार तो शुरू से ही युवाओं के साथ छल कर रही है। क्या है, पहले तो वो पच्चीस सौ रुपये बेरोजगारी भत्ता देने का वादा किए थे, बेरोजगारी भत्ता तो वो उनसे दिया नहीं गया।
आपको मिला बेरोजगारी भत्ता क्या?
नहीं मिला, है ना। वो वादा किए थे पूरे पाँच साल का, लेकिन क्या हुआ जब वो चालू किए, जब चुनाव से चार महीने पहले चालू किए, उसके बाद दो महीना दिया, उसके बाद बंद कर दिया, है ना। और अभी वादा कर रहे हैं कि हर प्रत्येक महिलाओं को आठ हज़ार तीन सौ तैंतीस रुपये देंगे, जो कि पॉसिबल ही नहीं है। अभी हम लोग कई जगह जा रहे हैं तो गांव वालों का यही कहना है कि मात्र भूपेश बघेल और ये कांग्रेस सरकार है वो ठगने का काम कर रही है। चुनाव जीतने के बाद ये सब यहाँ से भाग जाएंगे, इनका कुछ यहाँ रवैया नहीं दिखेगा, है ना। तो यही चल रहा है।
शिवम भाई, आप मन से तो पहले से परिचय है। अ, अभी जो है कुछ दिन पहले जो है चरणदास महंत जी के बयान आए रही कि हमारा जो है ऐसे कार्यकर्ता की आवश्यकता है जो कि प्रधानमंत्री के सिर फोड़ सके, तो क्या कहना चाहिए इस संबंध में? मतलब कांग्रेस कहीं ना कहीं मानसिकता खराब हो गई या फिर कांग्रेस जो आग बबूला हो गई है?
देखिए, कांग्रेस इसमें पूरी तरह से बौखला गई है हार में अपनी, है ना। और हमारे देश के यशस्वी प्रधानमंत्री ऐसे हैं जो कि भारत के प्रत्येक गरीब तबके के लोग को लेके साथ चल रही है और बड़े से बड़े उद्योगपतियों को गरीबों के बराबर लाने का प्रयास कर रही है। तो इसमें लगता है कि उनको अपने आप को माफ़ी मांगना चाहिए अपने आप से और प्रधानमंत्री जी से कि इतना बड़ा उन्होंने मुद्दा उठाया प्रधानमंत्री जी के ऊपर लाठी मारने का। <clears throat> और देखा जाए तो हमारे देश के प्रधानमंत्री ऐसे नेता हैं जो गरीब उद्योगपति जितने बड़े नेता हैं सबको साथ लेके चलते हैं। तो मेरे को लगता है इन लोग अपने हार के वो चीज़ से बौखला गए हैं, तो अनर्गल बयान देने पड़े हैं, देने पड़े हैं इन लोग।
आ, भाई साहब का नाम है साहब मन के?
राम नरेश रजवाड़े।
आ, कांग्रेस जो है एक बार कहते कि हमन जो है महिला मन ला आठ हज़ार रुपये महीना और सालाना एक लाख रुपए देबो, तो का लगते वाकई मिली आठ आठ हज़ार रुपये महीना और एक लाख रुपये सालाना?
वो तो एकदम से ठगे के काम करत है महिला मला बहला फुसला के कि कैसनो करके सरकार हमर बन जाए। तो ये तो का बोलते कि तो ज, का बोलते कि वो पैसा रुपया दे मार के वो, वो चीज़ करत है कार्यकर्ता अपन से वो चीज़ कि आठ हज़ार के फार्म भरवावत है।
देखिए मैं ये आठ हज़ार तीन सौ तैंतीस रुपये के बारे में एक चीज़ बोलना चाहूँगा।
तो ऐसे
अभी उनके कई उनके पार्टी के ही कई ऐसे कार्यकर्ता हैं जो ये आठ हज़ार रुपये वाला फर्जी जो फार्म भरवा रहे हैं तो कई कार्यकर्ता उनके जो है फार्म को फेंक करके काम करने से मना कर दिए हैं कि हम लोग ये फर्जी काम नहीं कर पाएंगे, है ना। तो ये बयान आ रहा है उनका।
और ए, इन लोग उस समय क्या बोले, जब भारतीय जनता पार्टी ने एक हज़ार का फॉर्म भरवाया तो इन लोग बोल दिए कि भारतीय जनता पार्टी एक हज़ार रुपये महीने से कहाँ से देगी।
अच्छा अच्छा, कांग्रेस जो है अभी बोला थे कि चुनाव के बाद जो है महतारी वंदन योजना के जो है पैसा मिलना बंद हो जाए, ये एमा आप मन का कहना चाहो?
ये नामुमकिन है, भारतीय जनता पार्टी की सरकार में ऐसा नामुमकिन है। और कांग्रेस सरकार को मैं बता दूं कि इन लोग जब भारतीय जनता पार्टी ने इन लोग को जब काम दिया कि एक एक हज़ार रुपये महीना फार्म भरवाने का, तो इन लोग क्या बोले कि उस समय कि एक हज़ार रुपये इन लोग कहाँ से सरकार में देंगे। तो आज सरकार एक हज़ार रुपये तो भारतीय जनता पार्टी के दे दे रहे हैं, लेकिन अब मैं उनसे पूछता हूँ कि इन लोग आठ हज़ार रुपये महीने के कहाँ से देंगे, इन लोग बताएं। इन
आ, कांग्रेस कांग्रेस सरकार बोल रही बोला थे कि हमन पास जो है सोलह साल सोलह साल तक जो है महिला मन ला आठ हज़ार रुपये महीना सालाना एक लाख रुपए दे बर जो हमारे पास पैसा सेफ बचे है, तो का लगता है कि वाकई में देही?
नहीं दे पाएंगे।
क्या है जी, क्या है, देखिए अभी इससे पहले हमारे chhattisgarh में कांग्रेस की सरकार थी।
अब मैं अभी ये बोला कुछ देर पहले।
इसमें क्या हुआ कि वो जो सरकारी कर्मचारी थे उनका उन मानदेय तो बढ़ाया नहीं गया, है ना। जो संविदा कर्मचारी थे उनको रेगुलर किया नहीं गया। कई ऐसे सरकारी कर्मचारी थे जो हड़ताल पे उतर पे आ गए आ गए थे, है ना। जो अपनी अभी मितानिन बहनें हैं, वो मितानिन बहनों का भी मानदेय दो से तीन हज़ार रुपये है, है ना। दो से तीन हज़ार उनका बढ़ाया, उससे ज़्यादा बढ़ाया नहीं जा रहा है। और ये बात करते हैं कि हर महिलाओं को हम लोग साढ़े तीन साढ़े आठ हज़ार रुपये पैसा देंगे, ये पॉसिबल ही नहीं है ना। जो कि जैसे अपन कैलकुलेशन
लेकिन कांग्रेस कांग्रेस जो है आरोप लगाते कि प्रधानमंत्री जिस तरीके से माइनस करे है पैसा मन के जीवन जीवन के जो है कुछ पैसा बचे रहे कर्ज माफी जिला करे है, तो का लगता है वाकई में कर्ज माफी करे है? काबर के कांग्रेस जो है कटाक्ष करत है कि पीएम मोदी जब कर्ज माफी करे तो वह जो है यही पैसा अगर महिला मला देर से ज़्यादा फायदा हो रही।
नहीं, देखिए ऐसा कुछ नहीं है। क्या है कि जो अभी आप बोल रहे हैं कर्ज माफ़ी, क्या है देखिए बीजेपी सरकार ऐसी सरकार है जो पॉसिबल है वही वादे करते हैं, है ना। उसके अलावा जो चीज़ पॉसिबल नहीं है वो नहीं कर पाते, है ना। क्या है जो अपन जो है पब्लिक को ठगने का काम नहीं करती, है ना। तो ऐसा।
हितेश भाई, आपन एक बात बोल रहे हो कि राम राज्य को लाना है, ये बात में का दम है?
जी। देखिए बहुत दम है, क्योंकि देखिए राम लला जब टेंट में पड़े हुए थे, जितनी सरकारें आई किसी ने राम जी का सुध नहीं लिया, लेकिन हम वही लोग हैं जो कसम राम की खाते हैं तो मंदिर वहीं बनाते हैं। भारतीय जनता पार्टी जिसने संकल्प लिया है, घोषणा की है, तो घोषणा नहीं की, वो उन्होंने संकल्प लिया। संकल्प लेते हुए जो वादे करते हैं भारतीय जनता पार्टी के लोग, हमारे यशस्वी प्रधानमंत्री जी और वहाँ पर योगी जी की, आदित्यनाथ जी की सरकार है, निश्चित तौर पे उनके दम पे ये राम मंदिर का जो मुद्दा था वो ख़त्म हुआ और आज राम मंदिर बन चुका है। और ये भी कहना चाहूँगा, रामलला तो झांकी है, राम मंदिर झांकी है, मथुरा काशी बाकी है, अभी ये दोनों जल्द ही कंप्लीट होंगे।
का लगता है भाई सरोज पांडे अगर जीती तो वाकई में चौमुखी विकास होही कोरबा लोकसभा सीट में?
नहीं नहीं, बिल्कुल विकास होगा। और ये जो।
एक बात और मैं बोल, बोलना चाहूँगा, जिसे मैं एक सब इंस्पेक्टर भर्ती का जो है भर्ती आया था, नौ सौ पचहत्तर पद था उसमें, उसमें कांग्रेस सरकार ने मेरे को लगता है घोटाला किया है। दो दो लोग बैठे थे एग्जाम में, अंबिकापुर में एग्जाम हुआ था, मैं भी खुद देने गया था, दो दो लोग बैठे थे उसमें। और ये मान के चलिए आपकी बहुत लोग मेरे दोस्त यार लोग भी हैं जो इस टाइप से कुछ पैसा रुपया कुछ उनका जो है उनके शासनकाल में बहुत इस टाइप से घोटाला हुआ है। तो इसमें और अभी तक वो एसआई भर्ती का जो भी रिजल्ट अभी तक जारी नहीं हुआ है। तो ये मेरे को लगता है कि और कुछ रोज़गार का भी नहीं मिला युवाओं के लिए। तो सरोज पांडे जी से निवेदन रहेगा कि वो काम करेंगे युवाओं के लिए भी, ऐसा नहीं है, और अच्छा काम होगा, ऐसा नहीं है सरोज पांडे जी के द्वारा।
25 लाख रुपए देने का बाद मैं एक चीज़ और बताना चाहूँगा, सरोज दीदी ने जीत के साथ ही कहा है कि दो माह के अंदर प्रत्येक ग्राम पंचायतों में 25-25 लाख रुपए दिया जाएगा। आपको पता होगा पूरे chhattisgarh में, पूरे देश में सबसे ज़्यादा डीएमएफ का पैसा हमारे कोरबा लोकसभा से आता है। निश्चित तौर पे दीदी ने घोषणा की है कि ज- अगर मैं जीतती हूँ, निश्चित तौर पे जीतेंगी दीदी हमारी, और जीतती हैं तो वो 25-25 लाख रुपए प्रत्येक गांव में विकास कार्य के लिए देंगी। इस टाइप का घोषणा आज तक किसी सांसद ने नहीं किया था या सांसद प्रत्याशी ने नहीं किया था। उन्होंने जो कहा है दमदारी के साथ, तो दीदी की दमदारी दिखती है।
तो ये तो थे आ, आज हमन जो है बै- बैकुंठपुर में पहुंचे हैं, Bhilai Times के बैकुंठपुर पहुंचे, चुनावी माहौल जाने पर पहुंचे रहन। और देखने वाले बात ये हुई कि कब तक जो है, देखने वाली बात ये हुई कि वाकई में जो है भाजपा की सरकार chhattisgarh में बनत है कि नहीं बनत है, काबर की भाजपा की सरकार जो है लगातार दावा करत है कि ये बार जो है chhattisgarh में ग्यारह ग्यारह सीट जो है हमार तरफ है। कैमरा पर्सन शैलेश के साथ दिनेश कांशी, Bhilai Times, कोरिया।